दोस्तों मेरे पास एक bulb है और गाइस हम अपने घर में एक bulb लगाने गए तो गाइस देखते क्या होता है। और गाइस देखिए मिस्टेक से ये bulb गिर गए। तो गाइस ये bulb गिरने के बाद देखिए bulb कितने टुकड़े में टुकड़े बन गए। तो गाइस देख सकते हो फाइनली एक टुकड़े और दूसरा टुकड़ा भी यहाँ पर गिर गए हैं और तीसरा भी टुकड़ा यहाँ पर bulb का जो रखे हुए है। तो गाइस हमें पता नहीं होता है ये bulb ठीक होता है या तो नहीं। तो गाइस चलिए वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। जो bulb कचरे कचरे हो गए और गैस bulb को हम रिपेयर करने जाते हैं ये bulb सही होता है या तो नहीं।
तो गाइस चलिए अब देखते हैं ये bulb को रिपेयर करके ये bulb repair हो सकता है या तो नहीं। तो गाइस हमारे पास देख सकते हो थ्री भाग में बंट गए हैं ये bulb. जो ये bulb पहले तो एक भाग आते हैं पर ये bulb गिर के कितने भाग हो गए, ये थ्री भाग हो गए हैं। अब गाइस देखते हैं थ्री भाग को हमने एक भाग कैसे बनाया जाते हैं रिपेयर करने के साथ। तो पहले हमारे पास एक इसका खपा जो आते हैं जो यहाँ पर होल्डर में लगाने के लिए, वो के अंदर में क्या चीज़ है देख सकते हैं। कुछ हमारे पास यहाँ पर इसके अंदर में एक छोटा सा फ्यूज होता है जो एक फ्यूज रह गया है और उसके बाद एक छोटा सा वायर इसके अंदर में रह गया है। तो हमने पहले क्या करते हैं, यहाँ से सोल्डरिंग आयरन से हमने अच्छे तरह से यहाँ पर सभी को निकाल लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं एक यहाँ और एक यहाँ एक वायर लगे रहते हैं, जो वायर यहाँ पर से टच होकर ये bulb ग्लो कर सकते हैं। इसी भाग जो हमने टूट गए हैं तो ये भाग को हमने लगा देते हैं तो ये काम करता है या तो नहीं। तो गाइस चलिए देखते हैं। और उसके बाद एक छोटा सा यहाँ पर bulb को कवर होता है और लास्ट में लगा सकते हो, नहीं तो आप नहीं भी लगा सकते हो। तो गाइस पहले यहाँ पर क्या करते हैं, ये सबको अच्छे तरह से निकाल लेते हैं यहाँ पर फ्यूज को। तो फ्यूज को निकालने के लिए एक छोटा सा हमारे पास एक सोल्डर आयरन है और इसी के मदद से हमने यहाँ पर निकाल लेते हैं अच्छे तरह से इसे। तो पहले हमने ये पावर सप्लाई दे देते हैं इसके जो गर्म होने के लिए। तो गाइस हमने पावर सप्लाई दे दिया है को। तो गाइस चलिए हम 10 मिनट वेट करते हैं। 10 मिनट वेट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसलिए जो 10 मिनट वेट करते हैं तो गाइस हमारे पास ये भी आयरन गर्म होगा और आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों के पास ये वीडियो ज़्यादा शेयर कर देना। तो गाइस फाइनली यहाँ पर ये सोल्डर हमारे आयरन ये गर्म हो चुका है। अब देखते कैसे हमने यहाँ पर फ्यूज़ निकालती है ये होल्डर के अंदर से, होल्डर का कवर के अंदर से। तो गाइस पहले हमने किस तरीके से पहले देखते हैं ये सचमुच में गर्म होगा या तो नहीं। तो पहले हमने क्या करते हैं, इसके थोड़ा साफ़ कर लेते हैं, इस तरीके से हमें साफ़ कर लेते हैं। और गाइस देख सकते हो हमारे पास इसके अंदर से एक छोटा सा फ्यूज है, जो फ्यूज इस तरीके से बाहर आ गए है और एक वायर भी हमने पहले निकाल लिया है। तो गाइस ये इसके अंदर से कुछ नहीं बचे हुए, सब हमने पार्ट निकाल दिए। मतलब एक वायर होता है और एक छोटा सा फ्यूज है। और देखते हैं उसके बाद किस तरीके से हमने फिर से कनेक्शन करने वाले हैं। तो उसके उसके करने से पहले आप देख सकते हैं एक छोटा सा फ्यूज हमने निकाल दिया है। उसके वायर जो इसके अंदर से बचे हुए हैं वो वायर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है। तो हमने न्यू वायर हमने यहाँ पर अटैच कर देते हैं, मतलब न्यू वायर यहाँ पर जोड़ देते हैं। अब देखते हैं ये सचमुच में काम करता है या तो नहीं। तो गैस देख सकते हो हमने एक वायर को अच्छे तरह से यहाँ पर हमने फिट कर दिया है, जो पहले से जोड़े रहते सेम उस तरीके से हमने एक वायर को फिट कर दिया है। एक वायर तो पहले लगा दिया है और दूसरा वायर जो हमने इसके अंदर फ्यूज़ लगे रहते हैं वो फ्यूज़ को लगाकर इसके अंदर में लगा देते हैं। गैस देख सकते हो फाइनली ये रेडी हो गया है, मतलब यहाँ पर डबल वायर जो हमने अच्छे तरह से यहाँ पर फिट कर दिया है। एक वायर में फ्यूज़ लगे रहते हैं जो ये प्लस पॉइंट है, जो मतलब ये प्लस में हमने फ्यूज ज्वाइन कर दिया है और ये माइनस पॉइंट में डायरेक्ट है। और उसके बाद देखते हैं यहाँ पर कौन सा वायर में कहाँ पर क्या क्या जोड़ना पड़ेगा। तो गैस देख सकते हो इसके अंदर में हमें पता तो नहीं है, इसलिए जो ये बल्ब तो गिर गए हैं तो हमें क्या पता है ये वाला वायर फ्यूज़ का है और ये वायर ये वायर इसके अंदर में डायरेक्ट है। तो हमने अच्छे तरह से देखते इसके अंदर में यहाँ पर दिए गए हैं एक छोटा सा एफ वन और एफ टू दिए गए हैं। तो एफ वन में हमने क्या करते हैं, जो फ्यूज वाला वायर जोड़ देते हैं और एफ टू दिए गए हैं जो हमने डायरेक्ट वायर जो हमने जोड़ देते हैं। तो जोड़ने से पहले यहाँ पर एक छोटा सा वायर जो पहले से अटैच किया हुआ आता है, मतलब पहले से ज्वाइंट किया होता है, वो वायर को अच्छे तरह से सोल्डरिंग आयरन से हमने हटा देते हैं। इसलिए दूसरा वायर हमें फिर से यहाँ पर जोड़ना पड़ेगा, इसलिए ये वायर को अच्छे तरह से हमने हटा देते हैं और चूटा को मदद से यहाँ पर कुछ इस तरीके से रख देते हैं। सकते हैं इसके अंदर में यहाँ पर फ्यूज लगे होते हैं, तो डायरेक्ट हमने इसके अंदर में यहाँ पर ज्वाइंट कर देते हैं। हो गया और दूसरा वायर बचे हैं डायरेक्ट, और वो वायर को भी हमने अच्छे तरह से ज्वाइंट कर देते हैं। तो गाइस कुछ इस तरीके से हमारे पास ये फिट हो गया है, मतलब पहले जैसा बल्ब ये बनकर रेडी हो गया है। और गाइस इतनी मेहनत के लिए आप एक छोटा सा तो लाइक कर दे सकते हो, तो प्लीज़ लाइक कर देना। अब देखते हैं ये बल्ब को ऑन करने के लिए, मतलब ये बल्ब को लगा कर देखते हैं सचमुच में काम करता है या तो नहीं है।
गाइस हमने होल्डर में बल्ब को आसानी तरीके से लगा दिए है। हमारे पास यहाँ पर होल्डर है, जो पहले होल्डर में लगाए वहीं में हमने आसानी तरीके से लगा दिए है। अब स्विच बोर्ड में हमने ये बल्ब को ऑन करके देखते हैं। जी यहाँ पर हमारे स्विच बोर्ड है और बीच सेंटर में यहाँ पर ऑन करने के लिए स्विच दिए जाते हैं, तो हमने ऑन कर देते हैं। अब होल्डर पर जाते हैं ये बल्ब काम करता है या तो नहीं। देख सकते हो हमारे पास ये बल्ब आसानी तरीके से ग्लो कर सकते हो। तो गैस देख सकते हो कितने ये बल्ब रोशनी देते हैं पहले जैसा। और गैस आप सबका ये वीडियो हमारा कैसा लगा, अच्छा लगा तो कमेंट करो और इसी तरीके से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो गैस चलिए फ्रेंड वीडियो यहीं पर रख देते, तब तक के लिए बाय बाय।